Hello and welcome to DK Guru tutorial. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, क्या आप भी पीएचडी में एडमिशन चाहते हैं और आप ऐसे यूनिवर्सिटियों का तलाश कर रहे हैं जहां से phd admission notification निकला है, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे 11 university के बारे में बताने वाला हूं जहां से अभी phd admission के लिए नोटिफिकेशन निकला हुआ है। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करें इनसे पहले मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट दे देता हूं। दोस्तों, वो अपडेट ये है कि Unacademy के ऊपर शुरू हो चुका है 2020-21 के लिए प्रिपरेशन। दोस्तों, यहाँ पे UGC NET Paper 1 के साथ साथ Paper 2 का क्लासेस आपको मिलने वाले हैं, जहां पे Paper 1 अलग टीचर, Paper 2 अलग टीचर आपको पढ़ाने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ पे बैच स्टार्ट होने वाला है 22 दिसंबर को, 23 दिसंबर को, इसके साथ साथ 24 और 25 दिसंबर को, साथ ही साथ 26 और 27 दिसंबर और इसके अलावे 28 और 29 दिसंबर को बैच स्टार्ट होने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ पे किस डेट को किस सब्जेक्ट का बैच स्टार्ट होने वाला है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ से अपडेट ये है कि 22 दिसंबर से 29 दिसंबर के बीच UGC NET Paper 2 का बहुत सारे पॉपुलर सब्जेक्ट का यहाँ पे कोर्सेस स्टार्ट होने वाले हैं। साथ ही साथ सभी top educators यहाँ पे आपको एजुकेशन देने का काम करेंगे, यानी कि यहाँ पे आपको पढ़ाने का काम करेंगे। दोस्तों, इन सारे बैच को ज्वाइन करने के लिए आपको विजिट करना होगा Unacademy, जिसके बारे में और अधिक जानकारी आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगा। दोस्तों, फटाफट आप Unacademy पे जाइए और वहां पे जाकर के खुद को इनरोल कीजिए, क्योंकि यहां पे Price बढ़ने की संभावना है। यहां पे 25 दिसंबर से Price बढ़ने वाला है, यानी कि जो सब्सक्रिप्शन फी है वो बढ़ जाएगा। इसीलिए फटाफट आप Unacademy पे जाएं और जाकर के फटाफट सब्सक्रिप्शन ले लें। तो referral code के तौर पे आप यूज करें DKGURUNET। जैसे ही आप इसे referral code के तौर पे यूज करेंगे 10% आपको ऑफ कर दिया जाएगा। दोस्तों, 25 तारीख से बढ़ जाएगा यहाँ पे सब्सक्रिप्शन फी, इसीलिए फटाफट अभी जाइए Unacademy पे और वहां पे जाने के बाद फटाफट सब्सक्रिप्शन लीजिए। दोस्तों, बिना देर किए मैं आपको लिए चलता हूं उस वीडियो के ऊपर जहां मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिरकार कौन-कौन से वो university हैं जहां से phd admission के लिए अभी नोटिफिकेशन आया हुआ है। दोस्तों, पहला university है ललित नारायण मिथिला university, जो कि स्थित है दरभंगा बिहार में। दोस्तों, ये एक state university है। यहां से कुल मिलाकर दस तिरसठ सीटों के लिए phd admission notification आया हुआ है। अगर आप भी पीएचडी करना चाहते हैं और अगर आप आसानी से एडमिशन चाहते हैं तो आप इस university में फॉर्म भर सकते हैं और पीएचडी में एडमिशन पा सकते हैं। दोस्तों, और अधिक जानकारी के लिए आप ललित नारायण मिथिला university का ऑफिशियल वेबसाइट पे आ सकते हैं। दोस्तों, दूसरा university है university ऑफ हैदराबाद, या फिर आप कह सकते हैं हैदराबाद विश्वविद्यालय। दोस्तों, ये एक central university है जो कि तेलंगाना में स्थित है। दोस्तों, ये एक बहुत ही शानदार central university है। यहाँ से भी phd admission के लिए नोटिफिकेशन निकला है। यहाँ से कुल 117 वैकेंसी निकल कर आया है। अगर आप central university से पीएचडी करना चाहते हैं तो आप इस university में फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों, तीसरा university है university ऑफ मद्रास। दोस्तों, ये एक बहुत ही शानदार university है, ए ग्रेड का university है। अगर आप यहाँ पे एडमिशन पाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से भी बम्पर वैकेंसी निकलकर सामने आया है। 1000 से भी अधिक वैकेंसी अलग-अलग विषयों से निकलकर सामने आया है। आप और अधिक जानकारी इस university का ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर ले सकते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट university है रानीगंज university. दोस्तों, ये वेस्ट बंगाल में स्थित एक state university है। यहाँ पे आप आकर के आवेदन फॉर्म भर सकते हैं और साथ ही साथ एडमिशन पा सकते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट university है स्वामी रामानंद तीर्थ मराठवाड़ा university. दोस्तों, ये महाराष्ट्र का एक state university है। यहाँ से भी phd admission notification इस वक्त निकला हुआ है। चाहे तो आप यहाँ भी एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट university है जामिया मिलिया इस्लामिया university. दोस्तों, ये university दिल्ली में स्थित है, बहुत ही शानदार university है। ये एक central university भी है। तो दोस्तों, अगर आप एक central university से पीएचडी करना चाहते हैं तो आप जामिया मिलिया इस्लामिया में भी फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट university है वीर कुंवर सिंह university आरा बिहार। दोस्तों, ये एक बिहार का state university है। बहुत ही आसानी से आपको यहाँ पे एडमिशन मिलने वाला है। यहाँ भी 1000 से भी अधिक सीटों के लिए विज्ञप्ति जारी किया गया है। दोस्तों, नेक्स्ट university है महर्षि दयानंद university रोहतक। दोस्तों, ये एक हरियाणा का state university है, बहुत ही शानदार university है, ए ग्रेड का university है। अगर आप चाहते हैं पीएचडी में एडमिशन और एक बेहतरीन university से पीएचडी करना तो आप यहां से भी फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट university है चौधरी चरण सिंह university मेरठ उत्तर प्रदेश। दोस्तों, ये उत्तर प्रदेश का एक state university है। इसमें आप फॉर्म भर के पीएचडी में एडमिशन पा सकते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट university है उत्कल university. दोस्तों, ये भी एक बहुत ही शानदार विश्वविद्यालय है, ए ग्रेड का university है, उड़ीसा में स्थित ये university है। दोस्तों, यहाँ पे भी आप एडमिशन पा सकते हैं फॉर्म को भरकर। इसके अलावे दोस्तों, एक university है बनारस हिंदू university यानी कि बीएचयू।
ये भी एक बहुत ही शानदार विश्वविद्यालय है जो कि उत्तर प्रदेश वाराणसी में स्थित है। central university होने के साथ साथ एक बहुत ही बेहतरीन विश्वविद्यालय है। अगर आप चाहें तो यहाँ भी आप एप्लीकेशन फॉर्म भर के PhD में एडमिशन पा सकते हैं। तो दोस्तों ये वो कुल 11 university हैं जिनसे अभी phd admission के लिए नोटिफिकेशन निकला हुआ है। अगर आप भी एडमिशन चाहते हैं तो इन सारी यूनिवर्सिटियों में फॉर्म भर के आप एडमिशन पा सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे थे dkguru tutorial। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक साथियों तक शेयर कीजिए।